आ रही है वो है आपके लिए aarti industries. नतीजे इसके कुछ ज़्यादा खास नहीं आए थे, इनफैक्ट इस स्पेस के हमने कुछ ज़्यादा खास नतीजे नहीं देखे, बट वायदा कारोबार का थर्ड बिगेस्ट गेनर इस समय आपको aarti industries है। क्या कुछ वजह है जो aarti industries में अच्छा एक्शन है, डेज हाई के आसपास स्टॉक भी ट्रेड कर रहा है? आइए एक बार समझते हैं आशीष के साथ। आशीष बताइए यहाँ पर कैसे परफॉर्मेंस आ रही है इतनी अच्छी?
बिल्कुल दीपांशु, चार परसेंट की स्ट्रेंथ देखने को मिल रही है और कारण है अर्निंग्स में जिस प्रकार से आउट परफॉर्मेंस देखने को मिला। सभी को पता है कि केमिकल स्पेस में सभी के जो प्रदर्शन है काफी निराशाजनक, बड़े कमजोर देखने को मिले थे, लेकिन aarti industries कंपेरेटिवली बेटर किया। कैसे किया बताता हूं। जैसे मिसाल के तौर पर अगर आप देखें तो रेवेन्यू ग्रोथ यहां पर चार परसेंट की आपको नजर आई, साल दर साल की है। अब एसआरएफ को देखिए बारह परसेंट की डी ग्रोथ, टाटा केमिकल्स दस परसेंट की डी ग्रोथ, यूपीएल अट्ठाईस परसेंट, नवीन फ्लोराइन ग्यारह परसेंट। इसके सामने अगर चार परसेंट की भी ग्रोथ आ जाए तो अपने आप में काबिल तारीफ है। सिमिलरली अगर आप देखें तो एबिटा का भी ट्रेंड जो ग्रोथ का है वो इंडस्ट्री में दिखा रहा है कि वन ऑफ द बेस्ट है। मिसाल के तौर पर नवीन फ्लोराइन सत्ताईस परसेंट की गिरावट रही, यूपीएल के तो बड़े डिजास्टर नंबर्स थे, छियासी परसेंट का कट देखने को मिला था। टाटा केमिकल साठ प्रतिशत की गिरावट, एसआरएफ तीस इकतीस परसेंट जो है पिछले साल के मुकाबले डी ग्रोथ देखने को मिली थी। वहीं अगर आप aarti industries की बात करें तो दस परसेंट की जो है डी ग्रोथ यहां पर देखने को मिली, यानी कंपेरेटिवली बेटर परफॉर्मेंस यहां पर देखने को मिला। इसके अलावा भी अगर आप देखें तो जो डिमांड रिकवरी के बारे में मैनेजमेंट बात कर रहा है वो अपने आप में अच्छा, और जो मार्जिन की तरफ से गाइडेंस निकल कर आ रही है वो भी अच्छी है। मार्जिन पर बता रहे हैं मैनेजमेंट की पच्चीस से तीस परसेंट के जो मार्जिन है आपको देखने को मिल सकते हैं। इस बार थोड़ा सा चैलेंजिंग क्वार्टर है, इसके बाद भी पंद्रह परसेंट के जो एबिटा मार्जिन है कंपनी ने रिपोर्ट किए हैं। आगे जाके कैपेसिटी यूटिलाइजेशन है इसमें भी बढ़िया बढ़त देखने को मिलेगी। एग्रोकेमिकल सेगमेंट है ये भी कुछ तिमाहियों में अच्छा रिकवरी कर जाएगा। और केमिकल सेगमेंट में देखें तो पच्चीस सौ से लेके तीन हजार करोड़ के केपेक्स के भी प्लान है। इसके अलावा अगर आप देखें तो पिछले दो महीने में बड़े कॉन्ट्रैक्ट विन के चलते भी ये स्टॉक जो है फोकस में रहेगा रहा था, क्योंकि नौ हज़ार करोड़ के आसपास के जो है यहाँ पर इन्हें कॉन्ट्रैक्ट्स मिले थे जिन्हें आगे आने वाले सालों में एग्जीक्यूट करेंगे। और इसमें जो एबिटा मार्जिन की गाइडेंस निकल कर आ रही है वो पंद्रह से सत्रह परसेंट की, यानी कंपेरेटिवली बेटर परफॉर्मेंस है, फ्यूचर प्रोस्पेक्ट सुधरते जा रहे हैं और अच्छी ग्रोथ की गाइडेंस है मैनेजमेंट की तरफ से। और इसी का कारण है कि हल्के से कमजोर नतीजों के बाद भी आप देखिए स्टॉक में खरीदारी है।
आई थिंक एसआरएफ में भी हमने देखा था गाइडेंस के बाद स्टॉक में थोड़ा एक्साइटमेंट बढ़ा था और aarti industries में भी आपको वैसे ही होते दिख रहा है। तो इस क्वार्टर की परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है, बट आगे की परफॉर्मेंस को लेकर बाजार थोड़ा एक्साइटेड हो रहा है।